Hello friends, कैसे? ये क्या, ये तो मैं घर पे आ गया, बट मुझे तो आप लोग से ahmedabad में मिलना था ना। अब ahmedabad कैसे जाएं? जादू से। चलो मैं आपको दिखाता हूँ अनसेटल्ड का जादू। तो लो हम पहुंच गए ahmedabad में मैजिक से, और ये है अनसेटल्ड का मैजिक। यस, अगर आप लाइफ में अनसेटल्ड रहोगे तो ऐसे बहुत सारे मैजिक होने वाले जैसे मेरे साथ होता रहता है। और बस that's it. Hello friends, कैसे हो? Welcome back to my channel unsettled Piyush and we are back again with another video and this time it is from Ahmedabad. Yes, और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं यहाँ पे ahmedabad में कैसे आया और क्यों आया, तो कैसे आया तो वो आप लोगों ने देख लिया, मैजिक से आया हूँ। और क्यों आया, because मेरा यहाँ पे एक इवेंट था, सॉरी यहाँ पे एक असाइनमेंट था, वो मैंने पूरा किया और <clears throat> भोजन भी करके हो गया। अब दोपहर के 2:30 बज रहे हैं। मेरी ट्रेन शाम के 8 बजे की है, तो मेरे पास कुछ 5 घंटे के आसपास हैं। सोच रहा हूँ कि यहाँ पे आसपास एक जगह विज़िट, कोई तो एक जगह विज़िट करके आप लोग को दिखा देता हूँ। मैंने एक स्टेपवेल करके जगह है, चलो अभी ओला बुक करते हैं और जाते हैं, आपको जगह दिखाता हूँ। मिलता हूँ आपको जगह पे। तो फाइनली हम आ गए हैं adlaj stepwell में, और सामने हमारे एक मंदिर है which is Radhe माँ का मंदिर I guess. Gujarati में लिखा है तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, लाइक ऑलवेज लोगों का मुझे देखना शुरू ही हो गया है। ठीक है, ये पहले आप ये मंदिर देख लीजिए और दूसरी तरफ है स्टेपवेल जो उधर अंदर की तरफ है। This is the Adlaj stepwell which was build by some queen, उनके हस्बैंड के लिए जिनका नाम था राणा वीर सिंह। फॉरेनर्स भी आते हैं यहाँ पे, पीछे देख लीजिए घूम रहे हैं। फिलहाल तो काफ़ी पुराना, it was build in some 1428 something like that. आप विकीपीडिया गूगल पे सर्च कर लीजिए, मुझे तो इतना याद नहीं और अंधेरा हो गया। फिलहाल तो बहुत ज़्यादा लोग आए, संडे है, क्राउड है। नीचे जाता हूँ और आपको स्टेपवेल दिखाता हूँ। ठीक है, तब तक आप ये मॉन्यूमेंट्स देख लीजिए। इसके carvings are so beautifully made and बहुत बहुत अच्छे से आपको इंडियन आर्किटेक्चर यहाँ पे दिख जाए। बहुत प्यारी जगह है, आपको एक बार यहाँ पे ज़रूर आना चाहिए। चलिए नीचे चलते हैं।
ओके, सो हम लोग यहाँ पहुँच गए हैं। जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हो, ये है वो अदलज की बावड़ी जो वो रानी ने बनाया था। एंड इसकी बहुत सारी स्पेशलिटी है। I mean उस ज़माने में house hold products house hold के टाइम पे यूज़ किया जाता था एंड वेरियस फेस्टिवल के टाइम पे यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से सेलिब्रेट किया जाता था। एंड I am sure उस टाइम पे बहुत ही मार्वलस दिखता होगा ये। Check out this, it's very deep. North India को इसको बावड़ी बोलते हैं, राजस्थानी और मारवाड़ी लैंग्वेज में इसको वाव बोला जाता है एंड इंग्लिश में it's stepwell. Stepwell इसलिए because यहाँ पे it's like 3 floor हैं, हम लोग को हर एक फ्लोर उतर के नीचे आना पड़ता है and finally you find this stepwell. देखिए जब तक आप ये व्यू देखिए, it's so so beautiful, so very beautiful.
From the layers of the earth, the sediment, and it got seeped out and came up, which is why this was the potable water. And then
So people do study history and science over here. It's time to get out and यहाँ पे excuse me लोग आए हैं गाइड के साथ and they are actually looking about the history of this place. Time for me to get out. थोड़ी और जगह एक्सप्लोर करते हैं आसपास। जो हिरेन भाई थे मेरे ओला के ड्राइवर, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि अक्षरधाम यहाँ पे पास में ही है, it will take me around half an hour. So let's see. काफ़ी अच्छी जगह लग रही है मुझे, क्राउड बहुत ज़्यादा है। इसके पीछे वाले एरिया और राइट लेफ्ट का एरिया एक्सप्लोर करता हूँ। एंड not only that, सब लोग फोटो सेशन कर रहे हैं। Not only that, यहाँ पे एक मंदिर भी है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, अगर आपको आना है तो आप यहाँ पे आके एक्सप्लोर कर सकते हैं। For me I am going on the top floor and वहाँ पे देखते हैं, अगर बैठ के थोड़ा टाइम पास करने की जगह मिली तो अच्छी बात है, अगर टाइम लैप्स लेने को मिला तो टाइम लैप्स ले लूँगा। सोच रहा हूँ यहाँ पे लोगों को सब्सक्राइबर बना लूँ अपने सब, मेरे को ऐसे घूर घूर के देख रहे हैं। And one more thing, I saw people doing photo shoot over here, allowed है। वसई फोर्ट पे बंद हो गया ना।
Wonderfully maintained. मेरे पीछे इधर आप गार्डन देख सकते हैं। थक गया यार, 3 माला चढ़ने में हालत ख़राब हो जाती है। खैर गार्डन पे आइए, बैठ के टाइम पास करिए। देख सकते हैं यहाँ पे प्री वेडिंग फ़ोटोशूट चालू है एंड पब्लिक बैठ के आराम कर रही है। उस तरफ चलते, उस तरफ कुछ दिख रहा है, लोग जा रहे हैं। शायद ये वहाँ से घूम के बाहर जाने का प्लान है। अरे वहाँ से घूम के बाहर जाने का रास्ता है। Let's see क्या है उधर। देखा आपने, लिटिल बिट डेंजरस। लोग अपने बच्चों को ऐसे ही छोड़ते रहे हैं, सीधा निकल जा रहे लोग। एंड ये वो जगह है, I don't know इस पर चढ़ सकते कि नहीं। ये वो जगह है जहाँ पे नीचे आपने वेल देखा था। अगर मैं इस पर चढ़ गया, गिर गया तो बाजू से जाएंगे। नहीं, ऐसे चढ़ सकते हैं, स्ट्रॉन्ग लग रहा है। एंड ये रहा स्टेप वेल वाली जगह, वेल, बावड़ी, कुआं। यस, ये रहा। यहाँ पे अगर आप आ रहे हैं तो करने के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, सिर्फ ये जगह देखने के लिए है। बाल बिगड़ गए मेरे। हाफ एन आवर, उससे ज़्यादा यहाँ पे करने के लिए कुछ नहीं है। या हाफ एन आवर उससे ज़्यादा यहाँ पे करने के लिए कुछ नहीं है। Let me see, I Google out few things and try to find out what's near by, और अगर कुछ जाने लायक जगह है तो। एंड इतने अच्छे हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट को भी लोगों ने ख़राब करके रखा है। कचरे तो नहीं फेंके, but stone carving and stone से चीज़ें, पत्थर काट के रखी है, लोगों पे अपना नाम लिख के रखा है। नीचे उतरने की जगह कहाँ है भाई? एक चीज़ तो मैंने आपको बताई नहीं, दी एंट्री फीस और let's say charges, it is none. Yes, this is actually a temple in a public place, open for everybody. You are not allowed, you don't have to pay anything to enter this. Now I am planning to head to Akshardham temple. Uber book किया है, उसके पहले कुछ खा पी लेता, बहुत प्यास लगी है। Okay, I have reached Akshardham temple. यहाँ पे लाइन और क्राउड तो बहुत ज़्यादा है, बट एक प्रॉब्लम हो गई कि कैमरा एंड बैग अंदर ले जाना अलाउड नहीं और मोबाइल भी अंदर ले जाना अलाउड नहीं है। तो I won't be vlogging right now, मैं कैमरा एंड मोबाइल सबमिट करने जा रहा हूँ। करना पड़ता है अंकल, काम है। <laughs> And I have to deposit the things outside. I'll be doing that and moving inside. I'll catch you up in some time. काम कर रहा हूँ। <laughs> क्या है ये? So I'll catch you in half an hour, mostly half an hour and एक घंटा मुझे लगेगा अंदर जाके दर्शन करके वापस आने में। सी यू. बाहर आके फिर मैं आपको आपका अपडेट देता हूँ। और गुजरात के बारे में मुझे एक स्पेशल बात करनी है, याद दिलाना मुझे। ओके, तो एज you enter आपको सामने मंदिर दिख जाएगा, वहाँ पे गोल्डन स्वामीनारायण जी का temple है और उनके पेरिफेरल में चारों साइड अलग अलग भगवान का मूर्ति बना के रखा है। Then you have 2 stories about, जहाँ पे जिन्होंने temple बनाया है नीलकंठ जी महाराज, उनकी पूरी लाइफ स्टोरी दी है इन फॉर्म ऑफ पेंटिंग। वो दर्शन करने के बाद अगर आप लोग नीचे आते हैं तो नीचे उनके यूज़ किए हुए आर्टिफैक्ट्स हैं, जो भी उन्होंने डेली लाइफ में यूज़ किया था, उनका स्कल्पचर बना के रखा है, उनके कपड़े एंड उनके पेन, फिर उन्होंने जो लेटर राइटिंग लेटर्स लिखे हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे के रखा है, वो है। उसके बाद बाहर निकलते हो, then surrounding the temple inside only, inside the complex, वहाँ पे एग्जीबिशन सेंटर है। I guess there are 3 exhibition centre जहाँ पे मैं नहीं गया हूँ। और मैंने एक बुक खरीदी है which is transcendental state by APJ Abdul Kalam, अभी पढ़ेंगे। एंड उसके बाद फिर एग्जिट लेने के लिए आपको मंदिर के पीछे से आना पड़ता है, which is water park का एग्जिट। तो वहाँ पे वाटर पार्क है, आप घूम सकते हो। अब मैं तो आप लोगों को दिखा नहीं पाया, आप लोगों को देखने के लिए यहाँ पे खुद आना पड़ेगा। एंड बहुत एंजॉय कीजिए। अगर सच बताऊँ तो अगर आपको पूरा temple एक्सप्लोर करना है ईच एंड एवरी पार्ट, तो आपको कम से कम चार घंटे तो लेके आना पड़ेगा। That's all from my side. अब मैं यहाँ से निकलता हूँ। जैसे मैंने बोला कि मेरी ट्रेन 8 बजे की और अभी हो रही हैं 5:30, तो चुटकी बजा के मुंबई पहुँच जाते हैं। और ये लो, हम वापस आ गए मुंबई में। खैर, जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपसे कहा कि मुझे आपको कुछ बताना है गुजरात के बारे में, तो उससे पहले मैं अक्षरधाम मंदिर से चालू करता हूँ। Akshardham Mandir is so so clean, I hope focus है। Akshardham Mandir is so very clean, इतना नीट एंड टाइडी रखा है उसको, बहुत अच्छा लगा वहाँ जाके। उतना ही नहीं, गुजरात के रोड्स भी जहाँ मैं गया था बहुत अच्छे से नीट है। सेकेंडली, रोड्स इतने स्मूथ बनाए हैं, इतने स्मूथ बनाए हैं कि मेरा उबर और ओला का driver was riding at 80 and 90 और मुझे ऐसे लग रहा था जैसे गाड़ी उस पर फ्लोट कर रही है। ऐसे रोड मुंबई में क्यों नहीं है यार, काश मुंबई में भी ऐसे road. Really Gujarat is very well maintained. खैर, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please hit the like button and do subscribe to my channel for more upcoming travel videos. और ये वीडियोस अपने घर वालों के साथ भी शेयर करो, फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो, बोलो सब्सक्राइब करने को। बाय।